सबापती जी आज इस सदन की सोभा बढ़ाने वाले सदन में जीवन्त ताल आने वाले और सदन के माध्धम से जन सेवा में रत ऐसे चार हमारे साथ ही उनका कारकाल पूर्ण होने के कारण नए कारेकी और कदम रख रहे हैं स्रिमान गुलाम नभी आजाज जी स्रिमान समसेर सिंजी मीर मुहमद पहयाज जी नाजिर एहमद जी मैं आप चारों भानुभाव को इस सदन की स्वभा बढ़ाने के लिए आपके अनुभाव का आपके ज्ञान का सदन को और देश को लाब देने के लिए और अपने खेत्र की समस्याओं का सवाधान के लिए आपने जो कुछ भी योगदान किया है उसके लिए मैं सबसे पहले तो आपका धन्यवाद करता हूँ मिर महमद जी और नजिर एहमद जी ये दोनों ऐसे साथी सदन में शायद उनके तरह बहुत कम लोगों का ध्यान गया होगा लेकिन कोई भी सत्र ऐसा नहीं होगा कि जिनके साथ मुझे मेरी चेम्बर में बैठ करके अलग-अलग विश्यों पर सुनने का समझने का मोका न मिला इवन कश्मीर की भी बारी किया जब उनके साथ बैठता था कभी कभी तो परिवार के साथ भी आते थे इतने अलेक पहलू मेरे सामने रखते थे वो मेरे लिए बड़ा इनलाइटिंग रहता था तो मैं हमारे इन दोनों साथों का जो मेरे साथ व्यक्ति के दुरुप से नाता रहा और जो जानकारिया मुझे वो मिलती थी तो उसके लिए उनका रदय से अभार मी व्यक्ति करता हूं और मुझे विस्वास है को उनका कमिट्मेंट और उनकी शमता ये दोनों देश के लिए और विशेश करके जम्मु कश्वीर के लिए काम आएगी देश की एकता देश के सुक्ष शान्ति वैभाव को बढ़ाने में काम आएगी जा मुझे पुरा विस्वास है हमारे एक साथी समसेर से जी अब तो याद भी नहीं रहा कितने सालों से मैं उनके साथ काम करता रहा हूँ कि मैं संगठन की दुनिया में का इंसान रहा इसी छेत्र में मैं काम करता था कई वर्षों तक जमुकिश्मी में भी काम करने का मुखा मिला तो मेरे साथ ही कारगरता के रूप में कभी एक स्कूटर पर ट्रावल करने का मुखा मिलता था बहुत छोटी आयू में जो इमर्जेंसी में जेल में गए उसमें समसेर जी थे और इस सदन में समसेर जी जी की उपस्तिती 96% है यह अपने आप में यानि जो दाईत्वय जनता ने उनको दिया उसको बिलकुल शत्र प्रतिशत निभाने का प्रयास मुझे विश्वास है कि जम्मु कश्मीर से रिटार होना वाले चारे आदरने सदस्यों के लिए उनके जीवन का यह कारकाल सबसे उत्तम कारकाल है क्योंकि इतिहास ने एक नई करवट बदली है और जिसके वो साक्षी बने हैं सहियात्री बने हैं यह उनके जीवन की महत बड़ी घाता है सिमान गुलाब नभी जी मुझे चिंता इस बात की है कि गुलाब नभी जी के बाद इस पद को जो समालेंगे उनको गुलाब नभी जी से मैच करने में बहुत दिकत पड़ेगी क्योंकि गुलाब नभी जी अपने दल की चिंता करते थे लेकिन देश की और सदन की भी उतनी ही चिंता करते थे यह चोटी बात नहीं है जी बहुत बड़ी बात है वरना अपोजिशन के लीडर के रूप में अपना दबदबा प्यादा करना यह सब मोह किसी को भी हो सकता है लेकिन उनोंने सदन से मैच्वरत पभार जी को भी इसी केटेगरी में रखता है वे सदन की और देश की चिंता को प्रायोरिटी देने वाले नेताओं में से रहें गुलाम नभी जी ने बख्भी इस काम को निभाया है मुझे आद है इस करोना काल में मैं एक फ्लोर लीडर्स की मीटिंग कर रहा था तो उसी दिन गुलाम नभी जी का फोन आया तो थीक है आप करते हैं लेकिन आप एक काम कीजिए सभी पार्टी लीडर्स की मीटिंग जुरू बुलाइगे मुझे अच्छा लगा कि उन्होंने पार्टी लीडर्स के साथ सभी पार्टी अध्यक्षों के साथ बैठने का मुझे सुझाव दिया और मैंने उस मिटिंग को किया भी गुलाम नभी जी के सुझाव पर किया था और मुझे कहने में यानि इस प्रकार का संपर्ख और उसका मूल कारण है कि उनको दोनों तरफ का अनुभोग रहा है सत्ता दल का भी और विपक्ष का 28 साल कारकार यह अपने आप में बहुत बड़ी पात होती है जी बहुत साल पहले की बात है शायद अटल जी की सरकार होकी में याद ने रहा मैं यहां सदन में किसी काम से आया था मैं तो दब राजनीति में नहीं था यह इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में नहीं था मैं संगर्ण का काम करता था तो मैं और गुलाब नभी जी ऐसे ही लॉबी में गपे मार रहे थे अब जैसा पत्रकारों का स्वभाव रहता हैं वराबर नजन लगाए बैठे थे कि यह दुरों का बेल कैसे हो सकता है हम हसी तो हम जैसे ही निकले तो पत्रकारों नगेल लिया गुलाब नभी जी ने भाट बढ़िया जवाब दिया वो जवाब हम लोगों के लिए बहुत काम आने वाला है उन्हों का भाई देखिए आप लोग हमको अख़वारों में या टीवी माध्यमों में या पब्लिक मिटिं यह जो स्पिरिट है वो स्पिरिट अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है गुलाब नभी जी का एक शौक शाइद बहुत कम लोगों को पता होगा और गभी उनके साथ बैठो गे तो बताएंगे हम सरकारी बंगलों में रहते हैं तो बंगले की दिवारे अपना सोफा सेट उसी के आसपास हमारा दिमाग रहता है लेकिन गुलाब नभी जी ने उस बंगले में जो बगीचा बनाया है यह एक प्रकार से कश्मीर की घाटी की याद दिला दे है आईसा बगीचा बढाया है और इसका उनको गर्व भी है वो समय देते हैं नहीं नहीं चीजे जोडते हैं और हर बार जब कॉंपटिशन होती है तो उनका बगलों रवर्वल ने आता है यह अपने सरकारी जगा को भी कितने प्यार से समालना है यह बिल्कुल मन से उन्होंने इसको समालना है जब आप मुख्यमंत्री थे मैं भी एक राज्य का मुख्यमंत्री के नाते काम करता था हमारी बहुत गहरी निकड़ता रही है उसकारतों में शायद ही कोई ऐसी घटना निमिल सकती है कि जबकि हम दोनों के बीच में कोई संपर्ख सेतु न रहा एक बार गुजरात के यात मुख्यमंत्री क्योंके जाने वाले टूरिस्ट में गुजरात बहुत बड़ा नंबर रहता है और टर्रिस्टों ने पर हमला कर दिया कि करिवाथ लोग साइद मारे गए सबसे पहले गुलाम नभीजे का मुझे फोन आ रहा हुआ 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 सिर्फ सुचना देने का नहीं था उनके आशू रुक नहीं रहे थे फोन पर उस समय प्रणम मुखर जी साब डिफेंस मिनिस्टर करें अगर अगर फोर्स का हवाई जहाज मिल जाए इंडेड़ बाड़ी को लाने के लिए राद देर हो गई थे प्रणम मुखर जी साब ने कहा आप जिंता मत कीजिए मैं करता हूं भी होसता है लेकिन रात में फिर गुलाम मुखर जी का फोन आया वे अरपुट थे अरपुट थे उन्हें मुझे फोन किया और जैसे अपने परिवार के सदस्र की चिंता करें बैसे चिंता परिवार के सदस्र की चिंता फोन किया और जी कि चुलाम मुट थे वाद़ प्रुट थे ज़न ग्रिवार के सदस्र के अरप्या पक्री प्रूबाब पर जे किंता कि सब्ता कि जिवन में आती रहती है लेकिन उसे कैसे पचाना कि मेरे लिए बड़ा बाहुक्पल था कि दूसरे दिन सुभेफ होना आया कि मोडीजे सब लोग पहुंच गई कि इसलिए एक मित्र के रूप में गुलाम नभी जी को घटना और अनुभव के आधार पर मैं आधर करता हूं और मुझे पुरा विश्वास है कि उनकी संव्यता नम्रता इस देश के लिए कुछ कर गुजरने की उनकी कामना वो कभी उनको चेंड से बैठने ने देगे और मुझे विश्वास है कि जो भी दाईत्म जहां भी वो सम्मालेंगे भी जुरूर वैल्यू एडिशन करेंगे कॉंट्रिबिशन करेंगे और देश उनसे लभाविन प्रित होगा यह सबरा पौक्ता विश्वास है मैं फिर एक बाद उनके सेवाओं के लिए आधर पुर्वक धन्यवाद करता हूं और व्यक्तिकद रुप से भी मेरा उनसे आग्रह रहेगा कि मन से मत मानो कि अब आप इस सदन में नहीं हो आप के लिए मेरे द्वार हमेशा खुले इन चार मानिय सदसों के लिए खुले हैं आपके विचार आपके सुझाव क्योंकि देश में सब बहुत जरूरी होता है यह अनुभो बहुत काम आता है मुझे मिलता रहेगा यह पेच्छा मैं रखता ही रहूंगा आपको मैं देदूंगा फिर एक बार बहुत शुकाम ना है धन्यवाद